पिछले दिनों में हमें बताया गया कि गोमूत्र से कोरोना ठीक हो जाता है। गोमूत्र पार्टियां आयोजित कराई गईं। अब हिंदुत्व साइंस का नया शाहकार बताता हूं। गाय के गोबर से आपके मोबाइल फोन का रेडिएशन दुम दबाकर भाग जाएगा। जी, आपने सही सुना। राष्ट्रीय कामधेनु आयोग के अध्यक्ष वल्लभ भाई कथीरिया की माने तो भारत ने मोबाइल रेडिएशन से निजात पाने का सॉल्यूशन ढूंढ लिया है। गोबर की चिप मोबाइल में लगाइए, चैन की नींद सो जाइए, कोई बीमारी आपके पास नहीं फटकेगी। और आयोग अब इस चिप को मार्केट में उतारने की तैयारी कर रहा है। हमारे संविधान में साइंटिफिक टेम्परामेंट की बात लिखी गई है, लेकिन नए भारत के निर्माण वाला जो प्रोजेक्ट छह साल पहले शुरू हुआ था, उसके तहत हमें तर्क और साइंस से दूर किया जा रहा है। हमें गोबर टेक्नोलॉजी हिंदुत्व साइंस के अंतिम सत्य के तौर पर बेची जा रही है। ऐसा क्यों, ये सोचिएगा। लेकिन आज मैं आपसे गोबर टेक्नोलॉजी नहीं बल्कि उसके साइड इफेक्ट की बात करूंगा। ऐसी गोबर टेक्नोलॉजी का जो साइड इफेक्ट है वो तरह तरह से दिखाई देता है। वो आपसे सच देखने, सुनने, समझने का साहस, वो शक्ति छीन लेता है। आपसे प्यार और मानवीयता छीन कर आपके दिलों में सांप्रदायिक नफरत का जहर घोल देता है। मैं ये बात क्यों कर रहा वो बताता हूं। भारत के बड़े ज्वेलरी ब्रांड तानिष्क ने एकत्वम यानी एकता के नाम से ज्वेलरी का नया डिजाइन लॉन्च किया और इसी एकत्वम थीम पर विज्ञापन भी चलाया तमाम टीवी चैनलों पर। लेकिन दिन तीन दिन में ही वो विज्ञापन हटा लिया गया। क्यों? क्योंकि इस विज्ञापन में हिंदू मुस्लिम एकता की कहानी थी और इंटरनेट पर मौजूद आक्रामक हिंदुत्व के ट्रोल्स की नजरों में यह विज्ञापन लव जेहाद को बढ़ावा देता है। सवाल यह कि नफरत के इस दौर में इतने खूबसूरत संदेश वाले विज्ञापन जो कि सभी धर्मों के बीच एकता की कहानी कहता है, उस विज्ञापन को वो कंपनी क्यों हटा लेती है? उस कंपनी को किसका डर है? इंटरनेट पर अगर कुछ लोग एक खास संप्रदाय को लेकर अपनी भड़ास उड़ेलते हैं तो क्या भारत का इतना मशहूर, इतना बड़ा उद्योग घराना डर जाएगा? इतना डर जाएगा कि अपने ही प्रोडक्ट का इतना सटीक विज्ञापन हटा लेगा? रतन टाटा को किसका डर है? रतन टाटा से आज कुछ सवाल करने हैं। नमस्कार, मैं हूं आपका NewsBaaz PrabhatShunglu। मेरा आज का सवाल, क्या तानिष्क को हिंदू मुस्लिम एकता का वो ज्वेलरी का विज्ञापन हटाना चाहिए था?
अपने जवाब हाँ या ना में जरूर दीजिएगा। पहले जानते हैं कि क्या था तनिष्क ज्वेलरी का वो विज्ञापन जो कि हिंदू मुस्लिम एकता की थीम पर आधारित था। 45 सेकंड का विज्ञापन है और इस विज्ञापन में लड़की हिंदू है, मुस्लिम घर में ब्याही है, मौका है गोद भराई का। लड़की की सास गोद भराई की रस्म अरेंज करती है तो बहू अपनी सास से पूछती है कि माँ ये बताइए आपके यहाँ तो ऐसा नहीं होता। इस पर उसकी सास जवाब देती है कि बेटा, बिटिया को खुश रखने की रस्म तो हर घर में होती है। इसके बाद विज्ञापन की एक टैगलाइन चलती है जो कि आवाज़ जिस हमको सुनाई देती है और वो ये कहती है, एक जो हुए हम तो क्या न कर जाएंगे। ये विज्ञापन जो भारत के प्लूरलिस्ट कल्चर का मैसेज देता है, उस विज्ञापन पर इंटरनेट पर मौजूद हिंदुत्ववादी ट्रोल्स उनको आपत्ति है। वो इसे लव जिहाद का संदेश बताते हैं। इंटरनेट पर बाकायदा तनिष्क का हैशटैग वायरल हो जाता है, बॉयकॉट Tanishq, बॉयकॉट Tanishq. ट्रोल्स पूछने लगे, अरे हिंदू परिवार में मुस्लिम बहू क्यों नहीं दिखाई गई? मगर तनिष्क के इस विज्ञापन को सराहने वालों की भी कमी नहीं थी। जैसे जैसे ट्विटर पर यह विवाद गरमाया तो उस विवाद में कूद पड़ी कंगना रनौत अपनी पूरी नफरती सोच के साथ, खुद को पूरे हिंदू समुदाय का प्रतिनिधि मान बैठी हैं। ऐड बनाने वालों को क्रिएटिव टेररिस्ट बताती हैं, जो हमारी रगों में पता नहीं क्या घोल रहे। ऐसे विज्ञापनों से हमें सतर्क रहना चाहिए। हम सतर्क नहीं हुए तो हिंदू सभ्यता खतरे में होगी। हिंदू सभ्यता, हेलो कंगना, हिंदू सभ्यता नहीं, भारतीय सभ्यता, भारतीय सभ्यता। और भारतीय सभ्यता वसुधैव कुटुंबकम में विश्वास रखती है, जिसके मायने तुम या वो हिंदुत्ववादी ट्रोल्स नहीं समझ पाएंगे। कंगना यही नहीं रुकती हैं, वो कहती हैं कि इस विज्ञापन में तो बहुत खामियां हैं। इसमें तो यह बताया गया है कि एक हिंदू बहू को उस परिवार में तब तक एक्सेप्टेंस नहीं मिलती जब तक उसके पेट में बच्चा नहीं आता, यानी कि जब तक परिवार ये नहीं मान लेता कि ये बहू जो है उनको उनका वारिस देने वाली है या वारिस देने की क्षमता नहीं रखती, तब तक वो उसको एक्सेप्ट नहीं करते। ये दिखाता है ये ऐड। यानी कंगना की नज़रों में ये ऐड लव जिहाद ही नहीं बल्कि लिंग भेद को भी बढ़ावा देता है, सेक्सिज्म को बढ़ावा देता है। तो चलिए ऐसा करते हैं, पहले वो विज्ञापन ही देख लेते हैं।
रिश्ते हैं कुछ नए नए, धागे हैं ये कच्चे पक्के, अपनेपन से इन्हें सहलाएंगे, प्यार पिरोते जाएंगे, एक से दूजा सिरा जोड़ लेंगे, एक बंधन बुनते जाएंगे।
माँ, ये रस्म तो आपके घर पे होती भी नहीं है ना?
पर बिटिया को खुश रखने की रस्म तो हर घर में होती है ना?
एक जो हुए हम तो क्या ना कर जाएंगे।
आपको ये विज्ञापन देखकर क्या ये लगा कि ये लिंग भेद में यकीन बढ़ाता है, ये भेदभाव बढ़ाता है? बल्कि मैं तो ये देखता हूं कि बहू बहुत खुश है, उसे ससुराल में खूब प्यार मिल रहा है। क्या बेटी को ससुराल वालों ने अपनी पलकों पर बिठाकर नहीं रखा है, जो पूरा दिख रहा है 45 सेकंड के इस विज्ञापन में? बहू प्रेग्नेंट है, मगर क्या ऐड ने यह बताया कि वो लड़के की मां बनने वाली है या लड़की की? क्या प्रेग्नेंट औरत को दिखाना सेक्सिज्म है? क्या प्रेग्नेंट बहू की स्क्रिप्ट की क्लियरेंस कंगना रनौत से लेनी चाहिए थी? क्या मुस्लिम परिवार होने के बावजूद वो बहू का सम्मान नहीं बढ़ा रहे जब वो उसके धर्म से जुड़े एक रस्म को निभा रहे हैं? लड़की हिंदू है, ससुराल मुस्लिम है, लेकिन वो लड़की के परिवार की रस्म अदायगी कर रहे हैं, उसके रीति रिवाज को मानते हुए भी आगे चल रहे हैं। क्या ऐड से ये नहीं लगता कि हिंदू मुस्लिम सब एक दूसरे के रीति रिवाजों को संबंधों में आड़े नहीं आने देते? मैंने तो इस विज्ञापन में ये सब भी देख लिया, मगर कंगना रनौत तुम्हें खुराफात ही क्यों नजर आई? अब सवाल यह है कि इंटरनेट पर ये लोग कौन हैं जो हिंदू मुस्लिम एकता की कहानी को लव जिहाद के मैसेज के रूप में पढ़ रहे हैं? सोचिए, जब इनसे सांप्रदायिक एकता की बात करता एक विज्ञापन हजम नहीं हो रहा है, तो ये असल जिंदगी में हिंदू मुस्लिम एकता के विश्वास, उसके भरोसे, उसके मिलने जुलने, उसकी जीती जागती मिसालों को कैसे बर्दाश्त करेंगे? ये कौन लोग हैं जो हिंदू मुस्लिम एकता की बात सुनने भर से ही डर जाते हैं? क्या इन्हें डर है कि अगर हिंदू मुस्लिम एक रहे तो इन जैसों की दाल नहीं गलेगी, तब इन जैसों की राजनीतिक दुकान बंद हो जाएगी?
दरअसल एक तो ये कि ऐसे लोगों के दिमाग में गोबर टेक्नोलॉजी का करंट दौड़ाया जा रहा है, दूसरा ये कि ऐसे लोगों की तादाद दिन ब दिन बढ़ रही है। इन्हें दिन रात अब घुट्टी पिलाई जा रही है कि भारत 800 साल गुलाम रहा और नए भारत का निर्माण करके इसी गुलाम मानसिकता को खत्म करना है। दरअसल ऐसे लोगों की नजरों में हिंदू मुस्लिम एकता की बात करने वाले लोग जानते हैं कौन है? एंटी नेशनल। और अब सवाल रतन टाटा से। रतन टाटा साहब, आप जिस धर्म को मानते हैं उस धर्म के लोग तो इंडिया में मिनिस्क्यूल माइनॉरिटी है, मिनिस्क्यूल माइनॉरिटी। उनकी आबादी यानी पारसी आबादी लाखों करोड़ों में नहीं है बल्कि हजारों में है, लगभग सत्तावन हजार। दो हज़ार ग्यारह के सेंसस की रिपोर्ट आपको बता रहा हूं। क्या इससे आप कम भारतीय हो जाते हैं? क्योंकि आपकी पॉपुलेशन कम है, पारसियों की पॉपुलेशन कम है, या किसी भी जात धर्म में विश्वास करने वालों की पॉपुलेशन तय करती है कि वो इस देश के कितने परसेंट नागरिक हैं? जबकि पूरा देश और दुनिया जानता है आपके और आपके पूर्वजों का भारत के निर्माण में ऐतिहासिक योगदान रहा है। रतन टाटा जी, क्या जिस धर्म को मानने वालों की संख्या ज्यादा है वो ज्यादा भारतीय हैं? क्या इस देश में धर्म के अनुसार आबादी हमारी नागरिकता तय करेगी? तो क्या ये देश बहुसंख्यक धर्म मानने वालों के बनाए कानून पर चलेगा या संविधान के अनुसार चलेगा? भारत का संविधान किसी भी धर्म, जाति, रंग भेद में भेदभाव ना तो करता है ना उसकी इजाजत देता है। तो फिर रतन टाटा जी, आपने ये ऐड वापस लेने की इजाजत क्यों दी? और ये तानिष्क ही था ना जो समाज से जुड़े विषयों पर विज्ञापन बनाता रहा है। तानिष्क ने सिंगल मदर का भी तो ऐड बनाया था पिछले सालों में, सबने उसे पसंद किया। तो फिर हिंदू मुस्लिम एकता और तनिष्क के एकत्वम ज्वेलरी डिजाइन का विज्ञापन आपने क्यों वापस लिया रतन टाटा जी? आप तो उन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दोस्त हैं ना जिन्होंने सबका साथ सबका विश्वास वाला नारा दिया था, मगर जमीन पर यह नारा कहीं तक पहुंचता तो नहीं दिखता, बल्कि इसके ठीक उलट बीते दिनों में तो साथ छूटा है और विश्वास और टूटा है। तो जो काम आपके दोस्त नहीं कर पाए रतन टाटा जी, या नहीं कर पा रहे हैं, उसे आपने अपने तरीके से आगे बढ़ाने की कोशिश की तनिष्क के इस नए ऐड के जरिए। एकत्वम ज्वेलरी का जो ऐड था, हिंदू मुस्लिम एकता की बात करता हुआ जो ऐड था, फिर इस विज्ञापन से पीछे क्यों हट गए आप? आपको किसका डर है रतन टाटा जी? समाज में नफरत बढ़ रही है, देखिए, राजीव बजाज ने नफरती न्यूज़ चैनलों को ऐड देना बंद करने का फैसला किया। आपको तो अपना ऐड जारी रखना है। कंगना अगर खुद को हिंदुओं का प्रतिनिधि मानती है तो आप वसुधैव कुटुंबकम के सच्चे प्रतिनिधि हैं और इसी को आपको, यही मैसेज तो आपको पूरे देश को भी देना है। आप मत डरिए रतन टाटा जी, चलाइए विज्ञापन। मेरा आज का सवाल, क्या तनिष्क को हिंदू मुस्लिम एकता का, एकता पर आधारित ज्वेलरी का वो विज्ञापन हटाना चाहिए था? अपने जवाब हाँ या ना में ज़रूर दीजिएगा। तो ये थी आज की न्यूज़बाजी। फिर मिलेंगे एक नई न्यूज़बाजी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।